जय हिंद, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत बढ़िया चल रही होगी। चार न्यूज़ कवर करेंगे और चारों न्यूज़ आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है और इस आधार पे आप लोग अनुमान लगा सकते हैं कि आयोग के अंदर क्या चल रहा है। ठीक है, पहला न्यूज़ UP TGT PGT के लिए है और हाँ, आपके एडेड माध्यमिक शिक्षा के लिए है, तो उसको कवर करते हैं। चार उप सचिवों की शिक्षा सेवा चयन आयोग को प्रतीक्षा है, ये न्यूज़ है एक। इसके बाद आगे और न्यूज़ देखेंगे, देखते हैं क्या है इसमें। प्रयागराज प्राथमिक से लेकर एडेड माध्यमिक, एडेड उच्चतर तकनीकी और अल्पसंख्यक संस्थानों में शिक्षक भर्तियों कराने के लिए गठित उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग को को सृजित चार पदों पर उप सचिव आज भी प्रतीक्षा है, नहीं हुआ है। आयोग में सृजित पदों पर रुक रुक कर तैनाती किए जाने से कार्य गति से नहीं हो पा रहा है। निर्णय लेने के लिए आयोग तो तैयार हो गया, लेकिन उसके अनुरूप काम को रफ्तार देने के लिए सभी उप सचिव नहीं तैनात किए गए, जबकि आयोग का गठन हुए छः माह से अधिक समय बीत गया। ठीक है, आयोग में सृजित बारह पदों पर सदस्यों की नियुक्ति 14 मार्च 2024 को हुई थी और सभी 15 मार्च 2024 को कार्यभार ग्रहण कर लिया था। मार्च को 20 मार्च को प्रमुख सचिव उच्च शिक्षा एम पी अग्रवाल को आयोग को कार्यवाहक अध्यक्ष बनाया गया था। उन्होंने 8 मई को पहली बैठक नियमित अध्यक्ष के रूप में 1 सितंबर को प्रोफेसर कीर्ति मैडम की नियुक्ति हुई थी और उन्होंने 5 सितंबर को पदभार संभाला। आयोग में सचिव, वित्त नियंत्रक और परीक्षा नियंत्रक की तैनाती हो चुकी है। नियमित अध्यक्ष के ने बैठक कर लंबित पुरानी भर्तियों के संबंध में जानकारी जुटाई और परीक्षा एवं साक्षात्कार के संबंध में कमेटियां गठित कर रिपोर्ट उसके अनुरूप तैयार की, तैयार अनुरूप तैयारी चल रही है। लेकिन आयोग ने उप सचिवों की तैनाती नहीं होने से काम पर असर पड़ रहा है और चार उप सचिवों की प्रतिनियुक्ति पर तैनाती देने के लिए शासन ने आवेदन तो लिए हैं, लेकिन आयोग गठन के छः महीने बाद भी किसी की नियुक्ति नहीं हो सकी है। तो ये केवल एक बहाना है इन लोगों का। ठीक है, चलिए, पीसीएस के अलावा अन्य परीक्षाओं पर भी फंसेगा केंद्र निर्धारण का पेच, जो कल की न्यूज़ थी उससे संबंधित है ये। ठीक है, शासन की ओर से केंद्र निर्धारण के नियमों का सख्त किए जाने से निजी स्कूल कॉलेजों को परीक्षा केंद्र बनाए जाने पर रोक लगाने के कारण उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यूपी पीएससी को पीसीएस परीक्षा के लिए पर्याप्त संख्या या केंद्र नहीं मिल पा रहे हैं। ठीक है, इस समस्या यही खत्म नहीं होने वाली है।
भविष्य में दूसरी परीक्षाओं का आयोजन में भी केंद्र निर्धारण का पेच फंसेगा। पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 24 के लिए पाँच लाख छिहत्तर हज़ार एक सौ चौवन अभ्यर्थियों ने आवेदन किए हैं। पूर्व की परीक्षा में इससे अधिक संख्या में अभ्यर्थियों ने आवेदन किए थे और आयोग ने एक दिन में ही परीक्षा भी करा <clears throat> करा ली थी। लेकिन इस बार निर्धारण के नियम सख्त होने के कारण पर आयोग को दो दिन दो दिन की परीक्षा कराने का विकल्प भी रखना पड़ा। हालाँकि अभ्यर्थियों ने दो दिन परीक्षा कराने का विरोध किया, बिल्कुल सही है। आयोग को आगामी परीक्षाओं की भी ऐसी चुनौतियों का सामना करना होगा। एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती, राजकीय इंटर कॉलेजों में प्रवक्ता भर्ती और अन्य महत्वपूर्ण भर्तियों के लिए आवेदन करने के लिए अभ्यर्थियों की संख्या अनुमान पाँच लाख से अधिक होती है। बिल्कुल सही है। आर ओ आर ओ में प्रारंभिक परीक्षा 2023 के लिए तकरीबन ग्यारह लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किए। तो परीक्षा केंद्रों का निर्धारण की चुनौती के कारण ही आयोग को आर ओ आर ओ की परीक्षा का आयोजन संशोधन करना पड़ा। आयोग ने यह परीक्षा दो दिन कराने का तैयारी की, अभ्यर्थियों ने इसका भी विरोध कर रहे हैं। बिल्कुल सही है, कोई विरोध करना भी चाहिए, ठीक है, क्योंकि इनका नॉर्मलाइजेशन कैसे करेंगे, किस बेस पे करेंगे वो समझ में नहीं आ रहा। इससे पूर्व ही 2018 में हुई एलटी ग्रेड की शिक्षक भर्ती में 7.63 लाख अभ्यर्थियों ने अभ्यर्थियों और वर्ष 2020 में जारी प्रवक्ता जीआईसी भर्ती विज्ञापन के तहत चार लाख इक्यानवे तीन सौ सत्तर अभ्यर्थियों ने आवेदन किए थे। अभ्यर्थियों को छः साल से एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती और चार साल से प्रवक्ता जीआईसी भर्ती का इंतजार है। ठीक है, तो इतने लेट लतीफ़ी ये लोग कर रहे हैं, पता नहीं क्या है। आगे चलते हैं। नॉर्मलाइजेशन से दूसरी भर्तियों पर होगी प्रभावित, उसी से मिला जुला खबर है, ठीक है। और ये है माध्यमिक शिक्षा के, माध्यमिक शिक्षक दो दिसंबर से प्रदेश भर में शुरू करेंगे जेल भरो आंदोलन। ये माध्यमिक शिक्षकों में भी जो गुट हैं उनके हिसाब से उन्नीस सूत्री मांगों में समर्थन में शिक्षक संघ का निदेशालय पर धरना चेतावनी। पुरानी पेंशन, इसमें क्या क्या मांग है इनकी? पुरानी पेंशन के तहत तदर्थ शिक्षकों की बहाली पर जल्द निर्णय लेने की मांग है और शिक्षकों पर अत्याचार और कार्यालय में भ्रष्टाचार बदल बंद करने की मांग है। माध्यमिक शिक्षा निदेशालय पर धरना देते माध्यमिक शिक्षक संघ के सदस्य, ठीक है। इसमें एक जो मांग मुझे समझ में आ रही है वो है, देखिए बताता हूँ, उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षक संघ चंदेल गुट, ठीक है, उन्नीस सूत्रों की मांगों को लेकर माध्यमिक शिक्षा निदेशालय पर चेतावनी धरना प्रदर्शन किया। नाराज शिक्षकों ने पुरानी पेंशन बहाली तथा शिक्षकों की बहाली तथा धारा अट्ठारह को नए शिक्षा आयोग में शामिल करने आदि मांगों को लेकर मांगों को उठाई अध्यक्षता कर रहे प्रदेश अध्यक्ष चेत नारायण सिंह ने कहा कि शिक्षकों की मांगें नहीं माने गए दो दिसंबर से पूरे प्रदेश में जेल भरो आंदोलन शुरू किया जाएगा, ठीक है।
पुरानी पेंशन सरकार की नीयत ठीक नहीं लग रही है तथा शिक्षक 2023 में वेतन के लिए भटक रहे हैं। पूरे प्रदेश में सेवा सुरक्षा का खंड खंडित करने के लिए कोशिश की हो रही है। प्रबंधकों द्वारा शिक्षकों का उत्पादन किया जा रहा है। प्रदेश संरक्षक एमएलसी राज बहादुर सिंह चंदेल ने कहा है कि सरकार हर छोड़कर संगठन से वार्ता करे और समस्याओं प्रचार के निगम समस्याओं को समाधान के लिए। ठीक है, प्रधानाचार्य प्रोग्राम के निगम होता है, ये तो चलिए राजनीतिक खबर है। इसके साथ ही जय हिंद, जय भारत, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और आप लोग बने रहिए, आपको न्यूज़ मिलती रहेगी। ठीक है, इसके साथ जय हिंद, जय भारत, खुश रहिए।